Good morning everyone, AJ Nursing Academy में आपका स्वागत है। व्यापम के एग्जामिनेशन के लिए हम लोग जो क्वेश्चन शुरू कर रहे हैं वो सीरीज़ आपके लिए हम लेके आ रहे हैं, और वो सीरीज़ आपके लिए ये है कि इन सारे प्रश्नों से व्यापम में आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे। चलिए तो हम शुरू करते हैं बिना बात किए। क्वेश्चन नंबर पहला है आपके सामने, silent killer in newborn. Newborn के अंदर साइलेंट किलर कौन सी डिजीज़ है? ऑप्शन ए है hypertension, B hypothermia, C diarrhoea, D pneumonia. इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा silent killer in newborn is option B hypothermia. ध्यान रखना है बच्चों, मोस्ट जो फेवरेबल कंडीशन होती है, सबसे ज़्यादा अगर घातक कंडीशन होती है, पता नहीं चलता, ये आ, जो प्री मैच्योर बेबीज़ होते हैं उनमें भी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। और इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि साइलेंट किलर है ये। और हाइपरटेंशन की बात करूँ तो मैं ये साइलेंट किलर एडल्ट के अंदर है, ये किसमें है? एडल्ट में हाइपरटेंशन। चलिए तो शुरू करते हैं हम दूसरा क्वेश्चन अपना। Best indicator of growth in infants is option A length, option B weight, option C both A and B, option D all. तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी वेट। जैसे मैं आपको बता दूं, बोथ आंसर इसलिए नहीं होगा क्योंकि लेंथ इंक्रीज होती रहती है, लेकिन वेट अगर इंक्रीज नहीं होगा तो उसकी ग्रोथ नहीं मानी जाएगी। और हम लोग क्या बोलते हैं कि अगर कोई न्यूट्रिशन दे रहे हैं ना किसी बच्चे को, तो उस न्यूट्रिशन का भी अगर असर कर रहा है या नहीं कर रहा, उसका भी बेस्ट इंडिकेटर क्या है? वो वेट ही है। वो क्या है? वेट ही है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? वेट। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा शुरू करते हैं। M U A C means mid up arm circumference, option B mid upper edge circumference, option C mid upper arm circumference और ऑप्शन डी नन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा option C mid upper arm circumference. Mid upper arm circumference ये हम लोग क्या करते हैं, जब न्यूट्रिशन का मेजरमेंट करते हैं या ग्रोथ फेल का मेजरमेंट करते हैं, तो ये माल नरिश है या नहीं है, माल न्यूट्रिशन जिसको हम लोग बोलते हैं, उसका हम लोग नरिश जब भी चेक करते हैं, शाकिर टेप से हम लोग करते हैं उसके अंदर। और बहुत इंपॉर्टेंट मेजरमेंट है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, तीन कलर होते हैं, रेड, येलो और ग्रीन। तो ये ध्यान रखना है, अगर रेड पर आ रहा है उसका, अगर आप मिड अपर आर्म मतलब जो अपर आर्म की मिड साइड होगी वहाँ से अपन इसको चेक करेंगे, और अगर ये रेड में आता है तो ये बच्चा क्या है, सीवियर माल नरिश बेबी है, म्यू ए सी। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार।
Number of decidual teeth is option A 21, option B 20, option C 32 और ऑप्शन डी 28। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 20। डेसिडुअल टीथ जो होते हैं हम इनको क्या बोलते हैं? टेम्पररी टीथ्स भी बोलते हैं। इनका दूसरा नाम क्या है बच्चों? इनको बोलते हैं टेम्पररी टीथ। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फाइव है, Kramer's rule help to diagnose which problem. Kramer rule जो है वो कौन सी बीमारी को फाइंड करने में हेल्प करता है? ऑप्शन ए है फीवर को, ऑप्शन बी है G E R D gastro intestinal gastro enteral reflux disease है, इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज है, और ऑप्शन सी है जॉन्डिस, ऑप्शन डी है हेपेटोमेगाली। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जॉन्डिस। मैं आपको बता दूं जॉन्डिस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो प्रकार का होता है, एक तो पैथोलॉजिकल होता है और एक फिजियोलॉजिकल होता है। विद इन 24 आवर होने, अगर 24 our with in delivery 24 our हो जाएगा उसको पैथोलॉजिकल बोलेंगे, और 72 आवर्स में होगा उसको हम लोग फिजियोलॉजिकल बोलेंगे। बट आजकल ये डिफरेंस एनफ नहीं रहा, बच्चों को बराबर चेक करते रहना चाहिए। अगर तीन दिन में वो रिजॉल्व हो जाता है इसका मतलब उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिजियोलॉजिकली है वो, और टेस्टिंग भी हम लोगों को करती रहना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number, Coombs test. Coombs test is done for, Coombs test किसके लिए करवाया जाता है? ऑप्शन ए है हेपेटाइटिस, ऑप्शन बी है न्यूमोनिया, ऑप्शन सी है आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी और ऑप्शन डी है एच आई वी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा बच्चों, इसका राइट आंसर है आपके सामने option C R H incompatibility. R H incompatibility में हम लोग कुम टेस्ट करवाते हैं। कुम टेस्ट का मतलब क्या है बच्चों? कुम टेस्ट दो तरीके से करवाते हैं, एक तो करवाते हैं डायरेक्ट और एक करवाते हैं इनडायरेक्ट। डायरेक्ट मतलब सीधा फीटस के लिए होगा और इनडायरेक्ट मतलब मदर के लिए होगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, O R S has all component except. O R S has all component except, O R S में कौन से कंपोनेंट होते हैं एक को छोड़कर? ऑप्शन ए है सोडियम क्लोराइड, ऑप्शन बी है पोटेशियम क्लोराइड, ऑप्शन सी है ग्लूकोज और ऑप्शन डी है पोटेशियम फॉस्फेट। इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, पोटेशियम फॉस्फेट नहीं होता है। ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। टोटल अमाउंट इनकी जो होती है वो 20.5 ग्राम होती है, ये आपको ध्यान रखना है। 24 घंटे के अंदर अंदर हमें पूरे पैकेट को यूज़ कर लेना चाहिए। जितना भी अपने एक पानी के ग्लास में एक लीटर वाटर में उसको घोला है वो 24 आवर के अंदर पूरा कर लेना चाहिए हम लोगों को। डायरिया में मोस्टली हम लोग देते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लेंथ ऑफ इसोफेगस, इसोफेगस की लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए है 25 सेंटीमीटर, ऑप्शन बी है 30 सेंटीमीटर, ऑप्शन सी है 20 सेंटीमीटर, ऑप्शन डी है 45 सेंटीमीटर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 25 सेंटीमीटर। पहली बात तो इसोफेगस क्या है? इसोफेगस एक जीआई सिस्टम का पार्ट है, हम लोग बोलते हैं फूड कैनाल भी एक तरीके से ये फूड कैनाल है। और इम्पॉर्टेंट ध्यान रखना हम लोगों को, इसोफेगस 25 सेंटीमीटर की लंबाई की होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। Smallest cell of kidney that form urine, सबसे छोटी इकाई किडनी की क्या है जो यूरिन का फॉर्मेशन करती है? ऑप्शन ए पैग सेल है, ऑप्शन बी नेफ्रॉन है, ऑप्शन सी जेजे सेल है, ऑप्शन डी नन। इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी नेफ्रॉन। नेफ्रॉन क्या है? सबसे छोटी इकाई है और बहुत, अ, स्मॉल, स्मॉलेस्ट यूनिट है किडनी की, फंक्शनल यूनिट यही वर्क करती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग question number 10, longest muscle of the body, body की सबसे लंबी मसल कौन सी है? ऑप्शन ए है सार्टोरियस, ऑप्शन बी है काफ मसल, ऑप्शन सी है डेल्टोइड मसल, ऑप्शन डी है स्टेपेडस मसल। राइट आंसर क्या होगा बच्चों इसका? Longest muscle is sartorius muscle. Sartorius muscle सबसे लंबी है। और अगर मैं यहाँ पर लार्जेस्ट की बात करता बच्चों, लार्जेस्ट मसल कौन सी है? तो यहाँ पर ग्लूटियल मैक्सिमस। ये क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट, ध्यान रखना आपको। लॉन्गेस्ट तो सार्टोरियस है और लार्जेस्ट ग्लूटियल मसल है, और काफ मसल जो होती है उसको सेकेंड हार्ट बोलते हैं बॉडी का, सेकेंड हार्ट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number 11, number of lobe in right lung. Right lung में कितने लॉब्स होते हैं? ऑप्शन ए है 2, ऑप्शन बी है 3, ऑप्शन सी है 4, ऑप्शन डी है 5। इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? राइट लंग के अंदर लोब होते हैं 3, तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। और लेफ्ट लंग में लोब होते हैं 2, तो ये बता देता हूँ मैं आपको, लेफ्ट लंग और राइट लंग, इसमें हो गए 2 लोब और इसमें हो गए 3 लोब। 2 लोब इसलिए होते हैं बिकॉज देयर इज हार्ट, यहाँ पर क्या होता है, हार्ट सिचुएटेड होता है, इसलिए इसके लॉब्स 2 ही फॉर्मेशन होते हैं। ये बहुत डिटेल की बातें बताएंगे आपको, लॉब्स बनते कैसे हैं, लंग्स की स्ट्रक्चर कैसी होती है, जब हम, अ, क्लासेस शुरू करेंगे आपको बताएंगे इनके बारे में। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 है, incubation period of chicken pox. Option A है 17 डेज, ऑप्शन बी है 12 डेज, ऑप्शन सी है 10 डेज और ऑप्शन डी है नाइन डेज। तो राइट आंसर क्या होगा बच्चों इसका? इसका राइट आंसर होगा option A seventeen days. Approximately मैं आपको एक आइडिया देता हूँ, यहाँ पर तेरह से लेकर सत्रह दिन चिकन पॉक्स का इंक्यूबेशन पीरियड होता है। अगर यहाँ मीजल्स आता तो उसका हम दस दिन मानते, ये ध्यान रखना। अगर दस से चौदह दिन भी एवरेज मानते हैं, लेकिन टेन डेज अप्रोक्सीमेट एक मीडियम एवरेज निकाल लेते हैं हम लोग उसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साल्पेंजाइटिस इज ए, साल्पेंजाइटिस क्या है? ऑप्शन ए है inflammation of uterus, option B है inflammation of fallopian tube, option C है inflammation of ovaries, option D है आपके सामने इन्फ्लामेशन ऑफ यूरेथ्रा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? Salpingitis is a term of inflammation of fallopian tube. ये ध्यान रखना है हम लोगों को। आ, अगर हम यूरेथ्राइटिस की बात करते तो वो इन्फ्लामेशन ऑफ यूरेथ्रा होता, अगर हम ऊसाइटिस की बात करते तो वो ओवरीज का इन्फ्लामेशन होगा, और अगर हम यूटेराइटिस की बात करते इन्फ्लामेशन ऑफ यूटेरस होता। तो ये ध्यान रखना है कि salpingitis that means inflammation of uterine tubes और फैलोपियन ट्यूब्स। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। Fetoscope use at which week of for F H R? Fetal heart rate सुनने के लिए फिटोस्कोप को कौन सी वीक पर इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए है ट्वेल्व वीक, ऑप्शन बी है सिक्सटीन वीक, ऑप्शन सी है ट्वेंटी वीक और ऑप्शन डी है ट्वेंटी फोर वीक्स। इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी ट्वेंटी वीक। क्यों होगा बच्चों आपको मैं बताता हूँ। अगर यहाँ पर आ, मैं ऑप्शन में आपको देता कि क्वेश्चन में देता ट्रांसड्यूसर से कब सुनते हैं, तो ट्रांसड्यूसर से तो हम लोग दस से लेकर बारह वीक पर ही सुन लेते हैं। लेकिन अगर मैं यह बात करता फिटोस्कोप की, तो फिटोस्कोप में हमेशा ट्वेंटी वीक के बाद में ही हियरिंग करी जाती है साउंड की। और दूसरी यहाँ पर एक बारह वीक, सोलह वीक और ट्वेंटी फोर वीक का ऑप्शन में आया, तो यहाँ ध्यान रखना ट्वेंटी फोर वीक पर एब्डोमिनल गर्थ की हम बात करें तो अम्बिलिकस के लेवल पर फिटस आ जाता है। ये ये से हम लोगों को याद रखना है। और बारह वीक का मतलब फीमेल की बारह बज जाती है, तो बारह वीक का मतलब क्या होता है? फीमेल की बारह बज जाती है, मतलब कि ये तीन वीक ऐसे होते हैं जिसमें उसको नोजिया, वोमिटिंग या फिर हम लोग बोलते हैं कि आ, उसका जो ब्रेस्ट एनलार्जमेंट होना स्टार्ट हो जाता है, ब्रेस्ट टेंडरनेस होना शुरू हो जाता है। और डबल बारह कब बज जाती है? चौबीस वीक पे। ये ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पर स्टेराई, ग्रेविडरम, ये सारे कॉलेजमा वगैरह बीस वीक के बाद में उसको स्टार्ट होना शुरू हो जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं हम लोग। Fifteen number question, number of ossicles in the ear. Question को ध्यान से पढ़िएगा, number of ossicles in the ear. Option A है सिक्स, ऑप्शन बी है थ्री, ऑप्शन सी है फाइव और ऑप्शन डी है सेवन।
तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? Total ossicles in the ear is six. Ossicle का मतलब क्या होता है? मतलब बोन्स, जो बोन्स है ईयर के अंदर, पहली बोन क्या है बच्चों आप बताइएगा मेरे को। फर्स्ट बोन हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर तीन बोन्स होती हैं और तीनों बोन्स में हम लोगों को ये ध्यान रखना है। और यहाँ पर स्मॉलेस्ट बोन भी यहीं पाई जाती है जिसका नाम क्या है? स्टेपिस बोन है। तो यहाँ पर तीन बोन्स यहाँ पर मिलती हैं, मेलस, इनकस और स्टेपिस। मेलस, इनकस और स्टेपिस बोन इसके अंदर प्रेजेंट होती है और स्मॉलेस्ट मसल भी स्टेपिडस मसल यहीं प्रेजेंट होती है, ये भी ध्यान रखना है आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 16। Three sign of diabetes following except. तीन साइन तो डायबिटीज़ के हैं और एक नहीं है। ऑप्शन ए है आपके सामने पॉलीफेजिया, ऑप्शन बी है पॉलीयूरिया, ऑप्शन सी है पॉलीडिप्सिया और ऑप्शन डी है पॉलीफ्रेजिया। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा polyphagia is a right answer, polyphagia is a right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग question number 17, myopia is a problem of. Myopia क्या है? मायोपिया किसकी प्रॉब्लम है? ऑप्शन ए आई की प्रॉब्लम है, ऑप्शन बी ईयर की प्रॉब्लम है, ऑप्शन सी नोज की प्रॉब्लम है, ऑप्शन डी हार्ट की प्रॉब्लम है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसका राइट आंसर होगा प्रॉब्लम इज आई. मायोपिया किसकी प्रॉब्लम है? आई की प्रॉब्लम है। मायोपिया that means इसमें मैं ही मैं दिखता हूँ, मैं ही मैं दिखता हूँ मतलब नज़दीक की चीज़ें सही दिखती हैं और दूर की चीज़ें नहीं देखती। इसका मतलब नियर साइटेडनेस एक प्रॉब्लम है मायोपिया, जिसको हम लोग कन्वेक्स लेंस से सही कर सकते हैं। कौन से लेंस से बच्चों? कन्वेक्स लेंस से। कॉनकेव लेंस नहीं आएगा, कन्वेक्स लेंस आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। Diameter of eye lobe is about, option A 1 inch, option B is 2 inch, option C is 3 inch, option D is 1.5 inch. उसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? ऑप्शन ए 2.5 सेंटीमीटर या फिर 1 इंच एक आई लोब का डायमीटर होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। Trachoma is a disease of, trachoma किसकी बीमारी है? ऑप्शन ए है नोज, ऑप्शन बी है ईयर, ऑप्शन सी है आई, ऑप्शन डी है ब्रेन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? Trachoma is a problem of eye. इसका जो मोड होता है बच्चों वो इनडायरेक्ट होता है, इनडायरेक्ट, डायरेक्ट नहीं आती है ये ट्राकोमा। और ये बोलते हैं हम लोग कि जो कंजक्टिवाइटिस होता है उस कंजक्टिवाइटिस के सीवियर फॉर्म होती है एक तरीके से। अगर कंजक्टिवाइटिस को ट्रीट नहीं किया गया तो ट्राकोमा डेवलप हो सकता है और इससे ब्लाइंडनेस भी कोज करेगा ये। चलिए क्वेश्चन नंबर 20, Most common cause of blindness in India is, Bharat में ब्लाइंडनेस का सबसे महत्वपूर्ण कारण, सबसे बड़ा कारण कौन सा है? Option A glaucoma, option B refractive error, option C vitamin A deficiency, option D है कैटरेक्ट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? Cataract is a most common cause. कितना परसेंट है बच्चों कैटरेक्ट? लगभग 68% जो है वो कैटरेक्ट है, 17% क्या बच्चों रिफ्रैक्टिव एरर है, 5% बच्चों इसमें ग्लूकोमा और अदर कॉजेज आते हैं फिर इसके बाद में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number 21, which fluid, which fluid is best for burn patient. Burn patient के लिए इनमें से कौन सा फ्लूइड बेस्ट है? ऑप्शन ए है आपके सामने नॉर्मल सलाइन, ऑप्शन बी है आपके सामने Ringer lactate solution, option D है, ऑप्शन सी है सॉरी डी एन एस 50% या डी है ऑप्शन आपके सामने ऑल। तो राइट आंसर क्या होगा बच्चों इसका? Option B R L solution. R L solution जो है आपको एक चीज़ बता देता हूँ मैं, बर्न पेशेंट में जब आप कैलकुलेशन कर लेते हैं, जैसे हमें 100% फ्लूइड देना है तो हम लोगों को 8 घंटे के अंदर अंदर, जब से उसको बर्न हुआ है 8 घंटे के अंदर अंदर हम लोगों को 50% जो फ्लूइड है वो दे देना है उसको, और बाकी जो 50% बचा हुआ फ्लूइड है वो ब-, बचे हुए जो 16 आवर्स बचे हुए हमारे, उन 16 आवर्स में उसको देना है। ये ध्यान रखना हम लोगों को, Ringer lactate is the best solution for burn patient. चलिए क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। Primary function of the skin is, हमारी त्वचा का जो प्राथमिक कार्य है वो क्या है? ऑप्शन ए है प्रोटेक्शन, ऑप्शन बी है सेंसेशन, ऑप्शन डी है temperature, option regulation, option D है विटामिन डी डेफिशिएंसी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? स्किन का पहला काम है प्रोटेक्शन करना, तो option A is a right answer. चलिए बच्चों, और एक लार्जेस्ट ऑर्गन भी है स्किन, ये भी क्वेश्चन बनता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। Rule of 9 is used for the coma patient, burn patient, RTA patient या ओबेज पेशेंट। राइट आंसर होगा इसका option B burn patient. Burn patient में हम लोग क्या करते हैं, रूल ऑफ 9, बर्न कितना हुआ उसको आइडेंटिफाई करने के लिए रूल ऑफ 9 का यूज किया जाता है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पर। Question number 24, which drug given to diarrhoeal infant with ORS. ORS के साथ में हम कौन सी ऐसी ड्रग है जो हम लोग डायरियल पेशेंट को देते हैं? ऑप्शन ए है एंटीबायोटिक, ऑप्शन बी है एंटीपायरेटिक, ऑप्शन सी है एंटी एमेटिक, ऑप्शन डी है जिंक सल्फेट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? Zinc sulphate. एज बता देता हूँ मैं आपको, ये कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगर बच्चा लेस देन 6 मंथ है तब तो आएगा 10 मिलीग्राम पर डे। अगर बच्चा जो है वो 6 महीने से ज़्यादा है तब आएगा 20 मिलीग्राम पर डे। ये आपको ध्यान रखना है, that is the dose of zinc sulphate. चलिए चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग question number twenty five. Twenty five number question आपके सामने ये रहा। Length of trachea is option A twelve centimetre, option B fifteen centimetre, option C eighteen centimetre, option D is twenty centimetre. The right answer is option A twelve centimetre. Trachea बारह सेंटीमीटर की होती है। मैं बता देता हूँ आपको इसके बारे में। रेस्पिरेटरी ऑर्गन का पार्ट है, बारह सेंटीमीटर की होती है। दूसरा नाम क्या है इसका? वाइंड पाइप है। ये क्या एक वाइंड पाइप है। सोलह से बीस जो है इसमें क्या मिलते हैं? कार्टिलेज मिलते हैं, ठीक है। और फंक्शन क्या है इसका? ह्यूमिडिफिकेशन का काम करती है।